दोस्तो सुआगे था एक बार आपका फिर से एक और नई वीडियो के साथ तो दोस्तो अगर आप हमारी चैनल पे नहीं आएं तो हम आपको बताना चाहते हैं कि दोस्तो हम इस चैनल पे फूल कंप्यूटर कोर्स कराना चाहते हैं पूरा master course होता है one year का तो दोस्तो सबसे पहले basic tally, web designing और दोस्तो DTP दोस्तो इस चार course हैं जो आते हैं और जिससे दोस्तो आप कोई भी work कर सकते हैं computer का अच्छे तरीके से तो सबसे पहले दोस्तो basic basic में दोस्तो सबसे पहले आता है paint जो दोस्तो आपको complete हो चुका है अगर आपने miss कर दिया है तो आपको description box में link मिल जाएगी तो दोस्तो दूसरे नंबर पर आता है notpad notpad दोस्तो आज नोटपेड की पहली class है तो इसके बाद wordpad, microsoft word और इसके बाद microsoft excel और इसके बाद six नंबर पर आता है दोस्तो आपका microsoft powerpoint तो आज की आज दोस्ते notpad की पहली class है तो सबसे पहले दोस्तो आपको पता होगा हम जैसे paint जब हमाई start होगा था shortcut की जो आपको लिखवाई गई थी जिसने आप use करते थे तो दोस्तो ऐसी notpad की भी कुछ चीजे हमने लिखवाई है shortcut keys भी है तो please इन्हें read कीजे जो एक professional तरीका होचा है जो हम तेजी से work कर सकते है वो इनी shortcut keys से कर सकते है तो read कीजे तो चलिए start करते है तो दोस्तो सबसे पहले आपको run में डालना है notpad जो आपको थोड़े पहले लिखवाई गई थी notpad की run command notpad ही होती है तो दोस्तो आपको notpad की coding उताना है इसमें पूरी की पूरी अगर आप कोई नहीं मिल पाते है तो वीडियो के end में आपको एक photo दे दी जाएगी जिससे आप अपने PC में भी दोस्तो टाइप कर सकते हैं या अपनी कोपी में उतार सकते हैं तो दोस्तो आपको टाइप करनी है दोस्तो एक बात मैं आपको कहना चाहूँगा जब तक आप हमें support नहीं करोगे अपने मेरी वीडियो को मतलब like share नहीं करोगे कि आपको अच्छे से समझा सके तो I hope दोस्तो वीडियो आपको पसंद आती होंगी तो आपको दोस्तो एक टाइप करनी है वीडियो के एड में आपको इसकी एक इसकी इंसोर्ट दे दिया जाएगा जिससे आप अपने PC में यह अपने copy में लिख सकते हैं फिर आपको बताया जाएगा कि इसका क्या use है तो दोस्तो आपको यह टाइप कर लेना है तो आप देख सकते हैं दोस्तो जैसे कि यह टाइप हो चुका है थोड़ा जूम कर लेते हैं तो दोस्तो अब आप इसको सेव कर दीजे चुका है जो आपको सोटकर्ट की पहले लिखवाई गई थी तो नाम के बाद दोस्तो .html लिखे जिस नाम से भी आप सेव करते हो उसके बाद .html जरू लिखे .html की full form होते हैं दोस्तो hyper text markup language उससे दोस्तो उसका भी आपको यूज़ बताया जाएगा आप देख सकते हैं आपने अगर सही उतारा होगा तो आपको background color और ऐसे slide होता हुआ नाम दिखाया जाएगा तो इसको type कीजिए और देखिए और अगली वीडियो में हम आपको यूज़ बताएंगे अगर पसंद आए तो please like कीजिए और दोस्तो पास कीजिए दोस्तों को share कीजिए और दोस्तों comment कीजिए और चैनल को subscribe जरूर कीजिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में